हेलो माय डियर फ्रेंड्स, आज हम पढ़े हुए worksheet number seventy one mathematics की चैप्टर हमारा six line and the angles. First question हमारा कहता है the angle complementary to the sixty eight. Sixty eight degree का कॉम्प्लीमेंट्री एंगल कौन सा होता है? और कॉम्प्लीमेंट्री एंगल का मतलब क्या होता है? दो एंगल को जब हम प्लस करें तो हमारा आंसर कितना आना चाहिए? नाइन्टी आना चाहिए। तो सिक्सटी एट को जब हम प्लस करेंगे ट्वेंटी टू से तो हमारा आंसर नाइन्टी आएगा। सेकेंड है two angle are called supplementary angle if their sum is. दो एंगल को हम सप्लीमेंट्री एंगल कहते हैं जब उनका सम कितना आता है? वन एटी आता है। ठीक है, मान लीजिए नाइन्टी प्लस नाइन्टी है तो ये कितना हो गया हमारा सप्लीमेंट्री हो गया एंगल। थर्ड क्वेश्चन कह रहा है आपको गिवन एक फिगर है, उसमें आपको आइडेंटिफाई करना है corresponding angle to angle four. Corresponding angle बताना है आपको, तो कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल कौन कौन से होते हैं मैं आपको बताती हूँ। फोर जो होगा एट से कॉरेस्पॉन्डिंग होगा, टू जो होगा वो सिक्स से होगा, वन जो होगा फाइव से होगा और सेवन जो होगा थ्री से होगा। ठीक है, तो आपका फर्स्ट बताया हुआ है फोर के लिए कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल कौन सा है, तो फोर के लिए एट है। सेकेंड है alternate interior angle of the angle five. Alternate interior angle, तो इंटीरियर एंगल कौन से होंगे हमारे? फाइव के लिए होगा एंगल थ्री। ओके, अल्टरनेट और वो भी इंटीरियर, तो अल्टरनेट जो जो तो हो ही गया और साथ इंटीरियर में हमारे कौन सा आएगा? थ्री आएगा। आगे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है vertically opposite to angle two. Angle two जो है उसका वर्टिकली अपोजिट कौन सा आएगा? एंगल फोर होगा, एकदम सेम अपोजिट वाले। और लास्ट है आपका linear pair of angle seven. Angle seven का लीनियर पेयर, तो देखिए एंगल सेवन जो है उसका लीनियर पेयर कौन सा बनेगा जो कि उसको वन एटी डिग्री बनाए, तो आपका देखिए ये बनेगा सिक्स, इस तरीके से लीनियर पेयर और साथ ही साथ आपका ये भी बनेगा एंगल एट, ठीक है, सेवन के साथ, तो आपके दो हो गए। इसका आंसर देखिए, आंसर इसके है फर्स्ट का देखिए ट्वेंटी टू है, सेकंड का वन एटी, थर्ड का एट एंगल एट, बी का एंगल थ्री, थ्री सी का एंगल फोर और डी का एंगल एट और एंगल सिक्स। ठीक है, अब हमारा सेकंड ये फोर्थ देखते हैं। In a given figure A B जो इक्वल है, ए बी पैरेलल है सी डी के और सी डी पैरेलल है ई एफ के, और साथ ही जो एम एच है वो पैरेलल है हमारे के एल के। और हमें कुछ फाइंड करना है, पहला एम एच डी, फिर एच के एल और लास्ट है एच के बी। तो पहला हम एम एच डी देखते हैं। एम एच डी कहाँ है? ये हमारा एम एच डी है। ठीक है, तो ये हमें फाइंड करना है, तो ये बहुत ही ईजी है। आप क्या करेंगे, देखिए जो हमारा ये वाला एंगल है और ये वाला एंगल, ये दोनों मिलकर क्या बना रहे हैं, हमारा लीनियर पेयर बना रहे हैं। तो लीनियर पेयर बनाएंगे तो हम क्या करेंगे, sixty minus one eighty minus sixty कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा इसका।
ठीक है, तो हमारा एम एच डी आ जाएगा, ऐसे हम कर लेंगे। सेकेंड है हमारा H K L, angle H K L, H K L, ये वाला एंगल अब हमें निकालते हैं, हम कैसे निकालेंगे, हम इसको ऐसे निकालेंगे, ठीक है। ये हमारा अल्टरनेट एंगल्स होंगे तो अल्टरनेट एंगल से हम निकाल देंगे। ट्वेंटी फाइव हमें गिवन है, अभी हमने क्या निकाला, इससे पहले एम एच डी में हमने ये वाला एंगल निकाला, ठीक है। तो इन दोनों को प्लस करेंगे तो हमारा एच के एल आ जाएगा। थर्ड है हमारा H K B, angle H K B, ये वाला एंगल, तो ये वाला एंगल किसके बराबर होगा, ये वाला एंगल हमारे इसके बराबर होगा, ठीक है। तो इसमें भी हम क्या करेंगे, ये हमारा लीनियर पेयर बनाएगा टोटल, तो हम क्या करेंगे ट्वेंटी फाइव और one eighty, twenty five plus dash और इक्वल्स टू वन एट्टी, और वन एट्टी में से हम माइनस कर देंगे ट्वेंटी फाइव को, तो हमारा आंसर आ जाएगा। अब हम इसके आंसर करते हैं। देखिए A B perpendicular sorry parallel है सी डी के और सी डी पैरेलल है ई एफ के और एम एच पैरेलल है के एल के। तो एम एच डी क्या होगा, angle C H M and angle M H D equals to linear pair है, तो sixty plus M H D equals to one eighty और वन एट्टी से हमारा कितना आया एंगल आया M H D one twenty, ठीक है। सेकेंड हमारा एच के एल निकाला तो एच के एल क्या होगा, के एच एम अल्टरनेट एंगल के हिसाब से, तो हमारा के एच एल कितना होगा twenty five plus one twenty, ठीक है। K H D plus M H D, ये दोनों क्या है के एच एम है, तो एच के एल हमारा कितना है वन फोर्टी फाइव। थर्ड है हमारा, देखिए एच के बी हमें निकालना तो एच के बी क्या होगा, angle K H C alternate angle के हिसाब से, और के एच सी क्या है total, K H C plus हमारा डी एच के जो कि टोटल वन एट्टी है लीनियर पेयर के हिसाब से, तो हमारा के एच सी कितना आता है, K H C plus twenty five equals to one eighty और K H C equals to one eighty minus twenty five equals to one fifty five, तो हमारा के एच सी आया one fifty five equals to हमारा एच के बी। तो ये हमारे आंसर थे। मैंने आपको पहले समझा दिया कि आप निकालें कैसे आंसर, वो तो सब उसे लिखना है तो उसमें थोड़ा सा मैस हो जाता है, इसलिए मैंने आपको पहले ही समझा दिया कि आखिर कैसे निकालेंगे। सेकंड आपको गिवन फिगर है, इसमें ए बी पर पैरेलल है सी डी के, ठीक है, और ई एफ जो है, ई एफ जो है वो डी क्यू के पैरेलल है। आपको पहले पी डी क्यू निकाला, फिर ए ई डी निकाला, डी ई एफ निकालना और ए ई बी निकालना है। तो देखिए पहले हम पी डी क्यू निकालेंगे, तो पी डी क्यू किसके इक्वल है, पी डी क्यू इसके इक्वल है, ये यहाँ पे क्या है कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स है, ठीक है। और हमारा क्या बता रहा है, जो हमारा ये वाला है ये भी हमारे इसकी क्या है कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल है, तो हमें पी डी क्यू निकालना है। अब पी डी क्यू निकालने के लिए हमें ये एंगल पता होना चाहिए और ये एंगल पता होने के लिए हमें ये वाला एंगल भी पता होना चाहिए, तभी हमें लीनियर पेयर निकाल कर हम आंसर निकाल सकते हैं। तो जो हमारा ये है, ये वाला एंगल क्या है इसके बराबर है, यानी कि इसका कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल है, तो हमारा ये हो गया थर्टी फोर।
और एक हो गया सेवेंटी एट और एक हो गया प्लस एक्स मान लीजिए, टोटल कितना हो गया वन एट्टी। ठीक है, तो वन एट्टी में से अगर हम माइनस करेंगे तो हमारा ये वाला आंसर निकल के आ जाएगा और हमारा ये आ गया तो यानी कि ये भी हो गया। फिर आपका ए ई डी निकालने के लिए ए ए ई डी, तो ए डी क्या है, ये आपका कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल है। ठीक है, तो ये हमारा इजीली निकल गया। फिर है डी ई एफ निकालना है, डी ई एफ क्या है, डी ई एफ ये तो अभी हमने निकाला था इसके लिए पी डी क्यू के लिए। और लास्ट है आपका A E B, A E B क्या है, ए ई बी। ठीक है, तो ये आपका ये पूरा बताना है कि ये कितना है, तो ये तो वन एट्टी डिग्री का एंगल है। ठीक है, तो हम इसे लीनियर पेयर से हम इसे सॉल्व कर लेंगे। चलिए हम इसका आंसर करते हैं। अब हम पहला क्या है, A B equals to A B parallel है सी डी की और ई एफ ई एफ पैरेलल है डी क्यू के, तो P D Q equals to angle P D Q और angle D E Q D E F के इक्वल है कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल के हिसाब से। और डी एफ हमने कैसे निकाला, डी एफ हमने लीनियर पेयर के हिसाब से निकाला था, angle A E D plus angle D E F और angle F E B equals to one eighty. तो thirty four plus angle D E F plus seventy eight equals to one eighty. और जो हमारा एंगल ए ई डी है वो क्या है, पी डी सी के कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल है। ठीक है, तो हमारा कितना हो गया seven thirty eight, thirty four और सेवेंटी एट को हमने प्लस किया था, वन वन ट्वेल्व हो गया और angle D F equals to one eighty. अब हम क्या करेंगे, डी एफ निकालने के लिए वन एट्टी में से माइनस कर देंगे वन वन टू को, तो हमारा डी एफ आता है सिक्सटी एट। ठीक है, तो हमारा पी डी क्यू आ गया, हमारा सिक्सटी एट होगा। ए ई डी कितना होगा, ए ई डी अभी हमने बताया कि पी डी सी के क्या है, ये कॉरेस्पॉन्डिंग है, तो ये इतना होगा, ये थर्टी फोर ही होगा। फिर है D E F, D F अभी हमने निकाला था सिक्सटी एट डिग्री, जो क्या पी डी क्यू के इक्वल है, वो की कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल है। और लास्ट में हमें ए ई बी निकालना है, ए ई बी कितना है, वन एटी डिग्री है लीनियर पेयर के हिसाब से, angle A E D plus angle D E F और plus angle F E B, total कितना होगा, वन एटी हो गए। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा वीडियो कंप्लीट होता है। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा, इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर जरूर करिएगा और भी मेरे वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को subscribe कीजिए। Thank you.